हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों आज हो गया 22 मार्च, यानी आज के दिन साल 1912 में बिहार को बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके राज्य बनाया गया था। इसीलिए हर साल राज्य सरकार 22 मार्च को बिहार दिवस मनाती है। आप सभी बिहार वासियों को बिहार दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को bihari media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार दिवस पर नहीं होगा कोई सार्वजनिक कार्यक्रम, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लोगों को संबोधित करेंगे नीतीश कुमार। जी हां, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र लिखकर कहा है कि 22 मार्च यानी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्यमंत्री बिहार वासियों को संबोधित करेंगे। इस कार्यक्रम में सभी जिला के जिला पदाधिकारी भाग लेंगे। 22 मार्च यानी आज सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आयोजित की जाएगी। जानकारी के मुताबिक 22 मार्च को जिला समाहरणालय स्थित समकक्ष में सीमित संख्या में पदाधिकारियों एवं गणमान्य नागरिकों को बुलाया जाएगा। ओडिशा राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड ने उन्नीस सौ बहत्तर लेक्चरर भर्ती का नोटिफिकेशन किया जारी। जी हां, ओडिशा राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड ने राज्य के विश्वविद्यालयों में लेक्चरर के उन्नीस सौ बहत्तर पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। राज्य में लेक्चरर भर्ती का यह नोटिफिकेशन एसएसबी ओडिशा की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया गया है। आपको बता दें कि एसएसबी ओडिशा भर्ती 2021 में आवेदन करने के लिए इच्छुक अभ्यर्थी 22 मार्च से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। इसके लिए अंतिम तिथि 21 अप्रैल 2021 तक रखा गया है। अभ्यर्थियों को सलाह दिया गया है कि आवेदन करने से पूर्व पूरा भर्ती नोटिफिकेशन जरूर देखें। साथ ही आपको बता दें कि एसएसबी ओडिशा भर्ती नोटिफिकेशन के अनुसार इस भर्ती अभियान के तहत कुल नौ सौ बहत्तर रिक्तियों को भरा जाना है, जिसमें से एक सौ उनसठ पद इंग्लिश के, 135 पद राजनीति विज्ञान के, 134 पद कॉमर्स, 78 पद इकोनॉमिक्स, 73 पद दर्शन शास्त्र, 61 पद जियोलॉजी, 60 पद रसायन विज्ञान, इक्यावन एजुकेशन, उनचास बॉटनी, गणित और भौतिकी में बयालीस बयालीस पद, संस्कृत में 20 पद और समाजशास्त्र में पंद्रह पदों समेत अन्य कई विषयों के लेक्चरर की भर्ती की जानी है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता अभ्यर्थियों को संबंधित विषय में कम से कम 55 मार्क्स के साथ मास्टर डिग्री होना आवश्यक है।
बड़ी खबर, दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों की बनेगी सूची, कराया जाएगा कोरोना टेस्ट, चलेगा विशेष अभियान। जी हाँ, कोरोना संक्रमण के बढ़ते ग्राफ को देखते हुए जिला प्रशासन एहतियात के तौर पर कार्रवाई शुरू कर दी है। सोशल डिस्टेंसिंग व मास्क पहनने को सुनिश्चित कराने के लिए अधिकारी अभियान चलाएंगे। यह आदेश डीएम अरविंद कुमार वर्मा ने अधिकारियों को दिया है। वे 20 मार्च की देर शाम एसडीओ, बीडीओ, सीओ व स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक कर रहे थे। उन्होंने कहा कि होली पर्व के दौरान दूसरे राज्यों से आने वाले नागरिकों की स्वास्थ्य जांच करते हुए आवश्यकता अनुसार कोरोना जांच कराई जाएगी। मध्य मार्च के बाद दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों की सूची आशा तैयार करेगी। इन लोगों की कोरोना जांच कराई जाएगी। डीएम ने अधिकारियों को आवश्यकता अनुसार कंटेनमेंट जोन बनाकर कोविड 19 के प्रोटोकॉल का अनुपालन कराने का आदेश दिया है। बिहार के सैकड़ों मुखिया के लिए बुरी खबर, नीतीश सरकार ने उठाया ये बड़ा कदम। बिहार में पंचायत चुनाव होने वाले हैं, जोर शोर के साथ चुनाव की तैयारी भी की जा रही है, लेकिन चुनाव से ठीक पहले बिहार के सैकड़ों मुखिया के लिए एक बुरी खबर सामने आई है। दरअसल बिहार के पंचायती राज विभाग ने सभी जिलों के डीएम, डीडीसी और जिला पंचायती राज पदाधिकारियों को तलब किया है। पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव अमृत लाल मीणा ने इन अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी है कि कौन-कौन से मुखिया ने मार्च 2020 तक सभी ग्राम पंचायत के कार्यों का ऑडिट कराया है और किन्होंने नहीं कराया है। नीतीश सरकार इस तैयारी में है कि पंचायत के कार्यों का ऑडिट नहीं कराने वाले मुखिया आयोग घोषित कर दिए जाएंगे। अगर कोई मुखिया इस कार्य को नहीं करते हैं तो माना जाएगा कि वह संवैधानिक दायित्व को निभाने में असफल है और ऐसा नहीं करने वाले मुखिया आयोग घोषित कर दिए जाएंगे। इतना ही नहीं, उपयोगिता प्रमाण पत्र भी जमा करना अनिवार्य किया गया है। पूरे बिहार में होली बाद पेंशन योजना के लिए चलेगा अभियान, 19 लाख लोगों को जोड़ने का है टारगेट। बिहार में श्रम योगी मानधन पेंशन योजना से लगभग 2 लाख असंगठित श्रमिकों को जोड़ा जाएगा, जो बाकी राज्यों की तुलना में कम है। ऐसे में विभाग निर्णय लिया है कि होली के बाद अभियान चलाकर असंगठित श्रमिकों को पेंशन योजना से जोड़ा जाए। विभाग ने इस वर्ष अंत तक 19 लाख श्रमिकों को जोड़ने का लक्ष्य रखा है, जिसके लिए जिला स्तर पर निर्देश जारी किया गया है। इसके लिए अन्य विभागों से सहयोग लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि श्रम योगी मानधन पेंशन योजना के तहत जिसकी उम्र 18 से 40 साल के बीच हो, हर महीने एक आंशिक योगदान के जरिए वह आजीवन 3000 रुपये पेंशन का हकदार बन सकता है। अगर पेंशन मिलने से पहले ही लाभार्थी की मृत्यु हो जाती है तो पेंशन का 50% हिस्सा उसके जीवन साथी के रूप में दिया जाएगा।
पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी, सात अंकों से हुए फेल तो ग्रेस देकर किया जाएगा पास। जी हाँ, पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय के स्नातक और पीजी नियमित व व्यावसायिक पाठ्यक्रम के छात्र छात्राओं के लिए खुशखबरी है। फेल होने पर छात्रों को ग्रेस देकर पास किया जाएगा। ये फैसला पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में हुई नौवीं सिंडिकेट की बैठक में लिया गया, जिसकी अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर सुरेंद्र प्रताप सिंह ने की है। छात्रों के परीक्षाफल में सुधार के लिए अधिकतम सात अंकों का ग्रेस दिया जाएगा। ग्रेस पर सिंडिकेट में मुहर लग गई है। फेल होने पर छात्रों को ग्रेस देकर पास किया जाएगा। एक मई से बिहार के सभी थाने हो जाएंगे ऑनलाइन, कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना होगा आसान, ऐसे कर सकेंगे ऑनलाइन एफआईआर। जी हाँ, पहले फेज के तहत राज्य के आठ सौ चौरानवे थानों में crime and criminal tracking network system का काम पूरा हो गया है। इस वर्ष अप्रैल तक निर्धारित लक्ष्य के विरुद्ध मार्च मध्य में ही सीसीटीएनएस काम पूरा कर लिया जाएगा। अब पुलिस मुख्यालय ने सेकंड फेज के तहत एक सौ बासठ थानों में सीसीटीएनएस के तहत काम की शुरुआत कर दी है। इसे भी अप्रैल तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस हिसाब से एक मई तक राज्य के सभी थाने सीसीटीएनएस की सुविधा से लैस हो जाएंगे। आपको बता दें कि पुलिस विभाग जिस पोर्टल को लॉन्च करेगा, इसमें आम आदमी से जुड़ी नौ सुविधाएं की ऑनलाइन होगी। इसमें पहला ऑनलाइन शिकायत होगा। इसके अलावा अगर शिकायत एफआईआर में बदला जाता है तो ऑनलाइन केस ट्रैकिंग की सुविधा रहेगी। करेक्टर वेरिफिकेशन, करेक्टर सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। इसके साथ ही उस पोर्टल पर service verification, senior citizen registration, missing person की शिकायत, वाहनों की जांच आदि की सुविधा भी दी जाएगी। गया में वैक्सीन लेने के बावजूद आंगनबाड़ी सेविका कोरोना पीड़ित, पटना एम्स में तोड़ा दम। गया के कोच प्रखंड के रहने वाले आंगनबाड़ी सेविका कुमारी विंध्यवासिनी देवी की कोरोना से मौत हो गई। शुक्रवार की दोपहर पटना एम्स में उन्होंने इलाज के दौरान अंतिम सांस ली। कोरोना पॉजिटिव निकलने के बाद उन्हें 12 मार्च को एम्स में भर्ती कराया गया था। मौत के बाद कोरोना प्रोटोकॉल के तहत पटना में ही उनका अंतिम संस्कार किया गया। पटना एम्स के नोडल पदाधिकारी डॉक्टर संजीव कुमार ने विंध्यवासिनी देवी की कोरोना से मौत की पुष्टि की है। मृतका के पति सत्येंद्र प्रसाद शर्मा ने बताया कि उनकी पत्नी कोरोना टीका का दो डोज ले चुकी थी। उन्होंने पहला डोज चार को और दूसरा डोज छह मार्च को लिया था। अगली बड़ी खबर, बिहार के हर पंचायत में रोजाना कम से कम 30 लोगों को लगेगा कोरोना का टीका। बिहार में जून तक एक करोड़ दस लाख लोगों के टीकाकरण का लक्ष्य हासिल करने के लिए सरकार ने व्यापक कार्य योजना बनाई है। अब रोजाना करीब ढाई लाख लोगों को टीके की डोज दी जाएगी। टीकाकरण का यह अभियान पंचायत स्तर पर चलेगा। होली के बाद अभियान शुरू होगा। इसमें समाज कल्याण विभाग के साथ पंचायत प्रतिनिधियों को भी मदद ली जाएगी। राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है कि प्रति पंचायत रोजाना तीस लोगों को टीका दिया जाए। अभी बिहार में तकरीबन तिरासी सौ पंचायतें हैं। इस हिसाब से रोजाना दो लाख पचास हजार लोगों का टीकाकरण हो सकेगा।
अगली बड़ी खबर, दो दिन बाद फिर नए कोरोना संक्रमित की संख्या 100 के पार, 522 एक्टिव केस। जी हाँ, दो दिन के अंतराल पर बिहार में फिर नए कोरोना संक्रमित की संख्या 100 के पार हो गई है। रविवार को तिरपन हजार पाँच सौ इकतीस सैंपलों की जांच की गई। इसमें 126 नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इसके पूर्व 18 मार्च को 107 नए संक्रमित की पहचान की गई थी। वहीं 19 मार्च को 90 व 20 मार्च को 88 नए कोरोना संक्रमित मिले थे। राज्य में वर्तमान में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या 522 है। बिहार में सीमेंट की कीमतों ने जकड़ा लोगों के घर बनाने का सपना। छत्तीसगढ़ की एक दर्जन कंपनियों से बिहार में सीमेंट की सप्लाई होती है, लेकिन पिछले दो सप्ताह से सीमेंट की सप्लाई बंद है। इसके कारण सूबे में सीमेंट में पचास रुपये प्रति बैग महंगा हो गया है। कारोबारियों के अनुसार देश भर में चालीस फीसदी सीमेंट की सप्लाई अकेले छत्तीसगढ़ से होती है, लेकिन वहां पिछले 20 दिनों से ट्रक मालिकों की हड़ताल की वजह से बिहार में भी सीमेंट की किल्लत हुई है। आपको बता दें कि मार्केट से ब्रांडेड सीमेंट गायब हो चुका है। तीन सौ रुपये का सीमेंट अब तीन सौ पचास रुपये तक मिल रहा है। शराब मुक्त बिहार में 10 लाख लोग अभी भी है पियक्कड़, पचपन हजार महिला भी करती है नशा। जी हां, बिहार में अप्रैल 2020 से लागू शराबबंदी के बावजूद यहां शराब पीने वालों की संख्या में कमी नहीं आई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में 10 लाख अभी भी पियक्कड़ शामिल है। इन पियक्कड़ों में पचपन हजार महिलाएं भी शामिल है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की ओर से भारत में पदार्थ के उपयोग का विस्तार और प्रतिमान पर आधारित राष्ट्रीय सर्वे में यह खुलासा हुआ है। देश का पहला म्यूजियम बिनाले बिहार दिवस पर पटना में आज से सीएम नीतीश करेंगे उद्घाटन। जी हां, बिहार में देश का पहला म्यूजियम बिनाले 22 मार्च से आरंभ होगा। पूर्वी भारत के एक बड़े सांस्कृतिक केंद्र के रूप में उभरे पटना स्थित बिहार संग्रहालय की मेजबानी में दुनिया के कई नामचीन संग्रहालय के साथ देश के तेरह ख्यात म्यूजियम अपनी खूबियों और विशेषताओं के साथ इस बिनाले से जुड़ेंगे। कला प्रेमी कहीं से भी दुनिया के किसी भी कोने से ऑनलाइन इसका आनंद ले सकेंगे और बिहार संग्रहालय पहुंचकर भी इस उत्सव में शिरकत कर सकेंगे। बड़ी खबर, 26 मार्च को फिर भारत बंद का ऐलान, कृषि कानूनों का होलिका दहन करेंगे पप्पू यादव। जी हां, कृषि कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे किसानों ने फिर से 26 मार्च यानी शुक्रवार को भारत बंद का आह्वान किया है। किसानों द्वारा बुलाए गए बंद को बिहार में पप्पू यादव की पार्टी का समर्थन मिला है। रविवार को जन अधिकार युवा परिषद के प्रदेश में अध्यक्ष राजू दानीवार ने कहा कि उनकी पार्टी के सभी प्रकोष्ठ के नेता और कार्यकर्ता इस प्रदर्शन में शामिल होंगे और काले कृषि कानूनों की प्रतियां जलाकर होलिका दहन करेंगे।
और अंत की बड़ी खबर, मार्च के अंतिम 10 दिनों में पाँच दिन बंद रहेंगे बैंक, जल्दी निपटा ले अपना ज़रूरी काम। जी हाँ, मार्च महीने को खत्म होने वाले अब बस 10 दिन और बचे हैं, लेकिन यह 10 दिन ऐसे हैं जिनमें से मात्र पाँच दिन ही बैंक खुले रहेंगे। आपको बता दें कि 27 मार्च से 30 मार्च तक चार दिन लगातार बैंक बंद रहेंगे, जबकि 22 मार्च को बिहार दिवस की छुट्टी रहेगी। आप जानकारी के लिए बता दें कि 27 मार्च को महीने का चौथा शनिवार है, 28 मार्च को रविवार की छुट्टी, 29 और 30 मार्च को होली की छुट्टी है।
आज
इसके लिए आपका सवाल बताएँ कि बिहार को प्राचीन भारत में किस नाम से जाना जाता था? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ।